Your Excellency, Prime Minister Kishida, Distinguished Delegates, Namaskar जपान के प्रधानमंत्री के रूप में प्रथम भारत यात्रा पर प्रधानमंत्री किशिदा का स्वागत करते हुए मुझे बहुत प्रसंदता हो रही है कुछ दिन पहले जपान में आये भुकम के कारण जानमाल की च्छती के लिए मैं पूरे भारत की और से समवेदनाय ब्यक्त करता हुए प्रेंट्स, प्रधानमंत्री किशिदा भारत के पुराने मित्र रहे हैं विदेश मंत्री की भुमिका में वे कई बार भारत आये थे और मुझे उनके साथ विचारों का आदान प्रधान करने का अउसर भी मिला था पिछले कुछ वर्षों में भारत जापान स्पेशल स्ट्राटेजिक एंड ग्लोबल पार्टरशिप में जो अभुद्पूर्वत प्रगदी देखने को मिली उसमें प्रधानमंत्री किशिदा की महत्वपूर्ण भुमिका रही है आज की हमारी समीट का आयोजन एक बहुत महत्वपूर्ण समय हुआ है विश्व अभी भी कोविड नाइंटीन और उसके दुश्प्रभावों से जूज रहा है बैश्वीक एकोनाविक रिकवरी की प्रक्या में अभी भी अर्चने आ रही है जियो पुलिटिकल घटनाएं भी नई चुनवतियां प्रस्थूत कर रही है इस संदर में भारत जापान पार्टरशिप को और गहन करना सिर्फ दोनों देशों के लिए ही महत्वपूर्ण नहीं है इससे इंडो-पैसिफिक छेत्रव और पुरे विश्व के स्थार पर भी पीस, प्रस्परिटी और स्टेबिलिटी को प्रोचान मिलेगा हमारा आपसी विश्वास, हमारे सिविलाइजेशनल टाइस, डेमोक्रेसी, फ्रीडम और रूल आफ लो जैसे हमारे साजा मुल्य प्रचाने हमारे आपसी सहयोग को नई उचाहियां तक ले जाने का मार्ग प्रसस्त किया है हमने वीपक्षिय मुद्दों के अलावा कई खेत्रिये और वैश्विक मुद्दों पर विचारों का आधान प्रदान किया हमने उनाइटेड नेशन्स और अन्य अंतराष्टिय मंचो पर भी अपना समन्वे बढ़ाने का निर नहीं लिया फ्रेंड्स भारत जैपान आर्थिक पांटरशिप में पिछले कई वर्षों में अभूत्पूर्व प्रगति हुई है दोनों देशों के बिजनेसिस्ट में जबर्दस विश्वास है उत्सा है जपान भारत में सबसे बड़े इंवेस्टर्स में से एक विश्वस्त साथी है डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर और मुंबई अमदाबाद हाइश्पीड रेल जैसे हमारे फ्लैक्सिप प्रोजेक्ट में जपान का सहयोग उल्लेख ही रहा है हम इस योगदान के लिए बहुत-बहुत आभारी हैं मुंबई अमदाबाद हाइश्पीड रेल प्रोजेक्ट में अच्छी प्रगति हो रही हैं दोनों देश इस पर वन टीम वन प्रोजेक्ट की एप्रोच के साथ काम कर रहे हैं यह प्रोजेक्ट भारत-जपान पाट्रशिप का एक बहतरीन उधारण है मुझे प्रसंदता है कि हमने 2014 में नेधारित 3.5 ट्रिलियन जपानिज येन का इन्वेस्टमेंट टार्गेट पार कर लिया गया हम अब हम अपने महत्वकांक्षाओं को और बढ़ाने का नेड़ने लिया है और आने वाले 5 वर्सों में 5 ट्रिलियन येन मतलब करीब 3,20,000 करोड रुपिय का नया टार्गेट ताइक किया है आप सभी जानते हैं कि पिछले कुछ सालों में भारत ने व्यापाक आर्थिक रिफार्म अपनाए हैं और इस अब दूइंग बिजनेस में बड़ी छलांग लगाई है आज भारत मेक इन इंडिया फॉर्द बॉर्ल के लिए असीम संभावनाएं प्रस्तूत करता है इस संदर में जापानीज कंपनीज बहुत समय से एक प्रकार से हमारी ब्रांड एमेसेडर सही है हमारे बीच टेक्नोलोजी और इनोवेशन सेक्टर्स में पार्टर्शिप में नए आयाम जूड रहे हैं हम जापानी कंपनीज को भारत में अनुकुल माहोल उपलब्द कराने के लिए प्रतिबद्ध है आज लांच किया गया इन्डिया जपान इंडिस्ट्रियल कंप्रिटिटिवनेस पार्टर्शिप रोड मैप इसके लिए एक कारगर मेकनिजम सिद्ध होगा जपान के साब हमारी स्किल्स पार्टर्शिप भी इस दिशा में कारगर भूमी का निभाएगी फ्रेंड्स भारत और जापान दोनों ही सिक्योर, ट्रस्टेड, प्रिडिक्टेबल और स्टेवल एनर्जी सप्लाई के महत्व को समझते हैं ये सस्टेनिबल एकोनमिक ग्रोथ के लिए उस लक्ष को पाने और क्लाइमेट चेंग के समस्या से निपटले के लिए बहुती अनिवार यह हैं हमारी क्लीन एनर्जी पार्टर्शिप इस दिशा में लिया गया एक निरनायक कदम साबित होगा कई अन्य महत्वपण बिंदो पर भी आज हमारे बीच सहमती बनी हैं गोष्णाय हुई है प्रदानमंत्री किशिदा की यह यात्रा भारत जपान स्पेशल स्रेटेजिक और ग्लोबल पार्टर्शिप में नए आयाम जोड़ने में सफल रही है मैं एक बार फिर प्रदानमंत्री किशिदा और उनके डिली किशन का भारत मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूं धन्यवाद करता हुआ है